भाइयों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। इस वीडियो में हम बात करेंगे प्याज के कंद बनाने के फार्मूले के बारे में। अगर आप प्याज का कंद बढ़ाना चाहते हो तो आपको फसल की अधिक पैदावार मिलेगी। फसल की अधिक पैदावार लेने के लिए आपको कंद का अच्छे से अच्छे तरीके से इसका विकास करना चाहिए। आपको फसल की शुरुआती अवस्था में ही पौधे को अच्छी तरह से ग्रोथ करवानी चाहिए ताकि आप पौधे के कंद की अच्छी तरह उसको बड़ा ठोस और चमकदार बना सके। अगर ठोस, चमकदार और वजनदार बनाना चाहते हो तो आपको अपने प्याज की फसल में कुछ महत्वपूर्ण खादों और ज़रूरी कामों को करना चाहिए। उसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। इस वीडियो में हम प्याज के कंद को बड़ा वजनदार, चमकदार, मजबूतीदार और बड़ा बनाने वाले खाद के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों, आप हमारा वीडियो शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखें ताकि पूरी जानकारी आपको इसी वीडियो में समझ में आए। दोस्तों, सबसे पहले अगर हम बात करें तो उसमें पहला बिंदु आता है प्याज में खरपतवार नियंत्रण समय पर करें। जैसा कि दोस्तों, अगर आपके प्याज की फसल में खरपतवार हो रहा है तो आप उसमें खरपतवार नाशक दवा का प्रयोग कर सकते हो या हाथों से निराई गुड़ाई करके उसमें आपको खरपतवार नियंत्रण करना चाहिए। अगर खरपतवार नियंत्रण हो गया तो पौधे की जड़ें अच्छी तरीके से विकास करेगी, पौधे में पौधे को हवा मिलेगी, जिससे कि पौधा ऑटोमेटिक अपने कंद को बड़ा बना लेगा। आपको दूसरा काम करना चाहिए, प्याज में सही समय पर आपको यूरिया का प्रयोग करना चाहिए। जब आपके प्याज की फसल 25 से 50 दिनों के बीच की अवस्था में होती है, उस समय पर पौधे में आपको एक बार यूरिया का प्रयोग करना चाहिए। एक एकड़ में आपको 25 से 30 किलो यूरिया का प्रयोग करना चाहिए। यूरिया के अंतर्गत छियालीस परसेंट नाइट्रोजन होती है, जो कि पौधे की वेजिटेटिव ग्रोथ में वृद्धि करती है, पौधे को हरापन रखते हैं, पौधे का विकास अच्छी तरीके से करती हैं और कंद को बड़ा बनाने में मजबूतीदार प्रदान करता है। साथ ही इसके साथ लास्ट में आपको एन पी के जीरो बावन चौंतीस का प्रयोग करना चाहिए। इसमें बावन परसेंट फॉस्फोरस और चौंतीस परसेंट पोटास होता है। फॉस्फोरस पौधे के तने को मजबूती प्रदान करता है, पौधे को लास्ट तक खड़ा रखने में मदद करता है, साथ ही जड़ों में जड़ों के विकास में भी सहायता प्रदान करता है। इसके अलावा पोटास प्याज की फसल में कंद को बड़ा, वजनदार, मजबूतीदार और चमकदार बनाने में सहायता करता है। साथ ही पौधे को रोगों से लड़ने की क्षमता प्रदान करता है। अगर आप प्याज की फसल में पोटास का प्रयोग करते हो तो, तो प्याज फूलने में भी मदद करता है। इसलिए दोस्तों, आपको समय रहते एन पी के जीरो बावन चौंतीस खाद का प्रयोग करना चाहिए। और जब पूर्णतः प्याज सौ दिन के आसपास हो जाता है, उस समय पर प्याज की फसल में जीरो जीरो पचास खाद का प्रयोग करना चाहिए।
दोस्तों, जीरो बावन चौंतीस खाद का डोज आपको एक एकड़ में एक किलो रखना चाहिए और पानी की मात्रा आपको 200 लीटर पानी रखना चाहिए और एक एक किलो की कीमत आपको मार्केट में दो सौ रुपये के आसपास मिल जाती है। इस प्रकार अगर आप इन तीनों कामों को यानी ज़रूरी काम तीन काम कर लेते हो तो आप प्याज की कंद को फुला सकते हो, यानी कि आप कंद का आकार बढ़ा सकते हो। दोस्तों, वीडियो में बताई हुई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।